अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम है महमोश परवेज़ और उस्मान भट्ट मेरे साथ मौजूद हैं। अ, उस्मान भाई सुना है मुल्क में कोई इलेक्शन हो रहे हैं हमारे फाइनली कोई डेट अनाउंस हो गई है।
अ, बिल्कुल महमोश इस तरह ही मैंने भी तकरीबन सुना है दो एक दिन पहले जो है Election Commission ने अनाउंस किया है कि एट्थ ऑफ फरवरी 2024 में इलेक्शन होंगे जो कि कौमी असम्बली के और पंजाब पंजाब असम्बली के पी के बलोचिस्तान और सिंध मतलब चालीस चारों सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली के एक ही दिन इलेक्शन करवाने का उन्होंने अनाउंस किया है। जो कि मैं समझता हूँ बड़ी एक पॉजिटिव चीज़ है कि अल्लाह अल्लाह करके अब इलेक्शन आ रहे हैं क्योंकि आपको पता है कि कुछ दिनों पहले हम भी डिस्कस कर रहे थे कि एक बीच में न्यूज़ ये भी आई थी कि जिस तरह दहशतगर्दी के मामला चल रहे हैं थोड़ा आपको पता है आजकल वो भी दोबारा से बलोचिस्तान में और के पी के में चीज़ें हो रही हैं। तो उसकी वजह से शायद मे बी अपन इमरजेंसी लगा के या केयर टेकर्स को थोड़ा एक्सटेंड कर दें। तो अब अच्छा है कि वो भी जो है ना वो चीज़ें अब दम तोड़ जाएंगी ऐसी न्यूज़।
हम्म।
ऑल दो आपको पता है पाकिस्तान में हर चीज़ जो है ना कोई ना कोई नया शोशा जब तक पूरा वो एट्थ ऑफ मेकल फेब्रुअरी आ नहीं जाएगी जब तक कोई ना कोई नई से नई डिबेट और आपको पता नई से नई चीज़ें चलती रहेंगी। वो अफवाहें तो आपको पता चलती हैं लेकिन इसको मैं समझता हूँ बड़ी पॉजिटिव चीज़ है कि एक दफ़ा इलेक्शन हो जाएंगे तो एक स्टेबिलिटी की तरफ हम मूव करेंगे। क्योंकि जैसे आपको पता है कि हमारे जितने भी दोस्त ममालिक हैं जैसे सऊदी अरेबिया हो गया आपका यूएई हो गया कतर हो गए और डिफरेंट जितने भी हैं वो सारे भी जो है केयर टेकर गवर्नमेंट्स के साथ कोई भी मुआहिदा या कोई भी इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं है। वो उसकी रीज़न यही है कि उनको पता है कि एक बड़े शॉर्ट टाइम के लिए आए हैं थ्री मंथ सिक्स मंथ्स और ईयर।
हम्म।
कल को हम इनके साथ कोई ऐसी करते हैं तो नेक्स्ट जो भी इलेक्टेड गवर्नमेंट आएगी जो इलेक्शंस के बाद तो लेट सपोज वो उस चीज़ को फॉलो नहीं करती है या मतलब कोई भी मसाइल आ सकते हैं। तो कोई भी जो दुनिया में आपको पता है कि केयर टेकर गवर्नमेंट एक इंटरम सेटअप होता है उससे ज़्यादा तौर पे इतना इंटरेक्शन करने को तैयार नहीं होते हैं।
हम्म।
तो एक ये खुश आइंद बात है कि एक अगर इलेक्शन अगर हो जाते हैं जो कि हम पूरी उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह हो जाएंगे क्योंकि Election Commission ने अनाउंस की है और ताकि फिर एक हम स्टेबिलिटी की तरफ मूव कर सकें।
बिल्कुल आपने ठीक बात की है स्टेबिलिटी वाली। एक तो ये कि जो केयर टेकर गवर्नमेंट के साथ कोई मुआहदे भी नहीं करता वो इन अनसर्टेनिटी की वजह से, और ये एक चीज़ भी खत्म हो जाएगी कि यार वो पिछले ने किया या उसने किया, मैं हम तो केयर टेकर है, इंटरिम गवर्नमेंट है, ये चीज़ भी खत्म हो जाएगी। दूसरा एक छोटी सी एग्जांपल मुझे इस पे शेयर करता चलूँ कि वो जिस तरह अभी आपने जिक्र किया, इस तरह कुछ मैं देख रहा था मोबाइल कंपनीज पढ़ रहा था कि कोई इंटरेस्टेड है कि जैसे अ, पाकिस्तान में अब अ, क्योंकि मोबाइल फोन्स की आपको पता है सेल्स काफ़ी कम हुई हुई, एक तो इम्पोर्ट्स भी नहीं थी ऊपर से महंगाई की वजह से, तो वो उस चीज़ को कवर करने के लिए पाकिस्तान में भी ये ट्रेंड शुरू करे थे कि इंस्टॉलमेंट्स पे फोन्स मिलना शुरू हो जाएं, कंपनीज डायरेक्टली अपने दें।
बिल्कुल।
लेकिन अ, वो वही चीज़ है कि अभी उसमें इसी वजह से कि यार ये गवर्नमेंट जब तक आपकी स्टेबल नहीं है कोई आ जाती तो वो उस चीज़ की वजह से रुकी हुई है वो कंपनीज, चाइनीज कंपनीज हैं। तो मेरे ख्याल में इस तरह की और भी बहुत सी एग्जांपल्स होंगी, कुछ आपने जिक्र कर दिया जैसी चीज़ों का, तो इस तरह बेहतरी की तरफ हम जाएंगे।
हम्म।
एटलीस्ट जो भी हुकूमत आती है वो एक अलग वो सेपरेट टॉपिक हो जाते हैं, लेकिन एटलीस्ट कोई आए और फिर वो अपने पाँच साल पूरे करे, जैसा भी परफॉर्म करे, क्योंकि हमने देख लिया है कोई नया आता है तो उससे वर्स पे ही जाता है, क्योंकि वो नारे सारे लगाते हैं लेकिन एट दी एंड सब उलट ही होता है और मजीद चीजें डिटीरियोरेट होती हैं। तो मेरे ख्याल में बेहतर यही होगा कि
मेरे
जी जी।
मैं सॉरी आपको कट करते हुए मैं इसमें एक चीज ऐड कर सकूं कि जैसे अ, मैं क- कल परसों एक न्यूज़ देख रहा था कि उसमें एक इंटरिम गवर्नमेंट की तो आप ये देखें ना कि इस तरह से Election Commission ने उनको इतना पाबंद किया होता है कि कोई भी ट्रांसफर पोस्टिंग भी नहीं कर सकते। जैसे हमारे यहाँ पे फेडरल में हमारे पॉलीक्लिनिक है, हॉस्पिटल जो है एफ जी पॉलीक्लिनिक जिसको फेडरल गवर्नमेंट हॉस्पिटल कहते हैं, वहां पे जो है उनका जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ईडी कहते हैं उनको अपॉइंट करने के लिए भी उन्होंने Election Commission को फाइल मूव की।
हम्म।
फिर उन्होंने वन वीक के बाद डिसीजन लिया कि हाँ जी आप ये वाली पोस्टिंग कर सकते हैं। तो कहने का मकसद कि अगर उनके यहाँ तक हाथ बंधे हुए हैं या मतलब उनको इंटरनली तौर पे वो इस तरह के डिसीजन अगर नहीं ले सकते, क्योंकि वो तो सिर्फ इलेक्शन कराने के लिए आए हैं ताकि फॉर अ टाइम पीरियड के लिए कोई गवर्नमेंट हो।
हम्म।
तो दैट्स वाई फिर जाहिर बात है वो हम जैसे पहले बात कर रहे थे, ये उसकी दलील है कि बाहर की गवर्नमेंट कैसे उनसे बात करेंगी। ऑल अगर इसी को हम इसमें एक चीज देखें कि इंडिया हमारा जो हम हमसाया ममालिक है उसमें ऑल दो इंटरनल गवर्नमेंट का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता, उसमें जो भी गवर्नमेंट हो रही होती है ना, जैसे ही इलेक्शंस अनाउंस होते हैं तो वही गवर्नमेंट जो है ना, वही प्राइम मिनिस्टर या वही उनके जो वजीर होते हैं चंद जो होते हैं इंपॉर्टेंट, वो कंटिन्यू करते हैं till the oath of the next new government.
बिल्कुल। ओके।
लेकिन होता क्या है कि वो उसी तरह से Election Commission उनका उनको पाबंद कर देता है कुछ फैसलों के ऊपर कि वो कोई नई स्कीम अनाउंस नहीं कर सकते, कोई डेवलपमेंट वर्क नहीं कर सकते, वो सिर्फ डे टू डे अपने टास्क चलाते हैं। लेकिन क्यों? क्योंकि हमारे मुल्क में आपको पता है कि ये केयर टेकर गवर्नमेंट भी जो इलेक्शन करवा देती है हमें उस पर भी एतबार नहीं होता। तो अगर हमारी कोई दूसरी गवर्नमेंट ही फर्ज करें चल रही होगी जो पहले थी, तो वो जाहिर बात जो भी ओपोनेंट होगा वो उसको मानेगा नहीं उस चीज को। तो लेकिन मेरे हिसाब से कि जैसे हम पहले भी अभी आप भी जिक्र कर रहे हो कि यार इसको हो जाना चाहिए, वही वाली बात है कि हम उस डिबेट में अभी नहीं जाते, वो फिर लंबी ड्रैग हो जाएगी कि इलेक्शंस क्या होते हैं क्या नहीं होता, कैसे भी कोई भी गवर्नमेंट आए इलेक्शन करके गवर्नमेंट आ जाए और उसको फिर हम देखें पॉलिसीज चलें, कुछ एक कॉन्क्रीट पॉलिसीज हों और वो फिर कंटिन्यू करें पांच साल, ये ना हो कि दो ढाई साल बाद फिर साल से शुरू हो जाए, चाहे ऑपोजिशन की तरफ से या आपको पता है बाकी हलकों की तरफ से।
बिल्कुल हम्म, बिल्कुल।
सो मेरे हिसाब से इस चीज को भी देखना पड़ेगा, लेकिन इसको इस पॉजिटिव मेरे ख्याल कोई हम डिबेट को लेते हैं कि यार अच्छा अल्लाह अल्लाह करके अब इलेक्शन हो जाए।
बिल्कुल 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 इंशाल्लाह आप अच्छी उम्मीद करते हैं आगे इस पे इलेक्शन पे और आने वालों से भी। तो ठीक है, अपना ख्याल रखिएगा उस्मान, इसको यहाँ पे हम एंड करते हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात। अल्लाह।